नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ चुका हूँ STSE का जो आपका एग्जाम होने वाला दो हज़ार इक्कीस के अंदर Rajasthan STSE state talent search examination राज्य प्रतिभा खोज परीक्षा, तो उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। यहाँ पर आपको इस वीडियो के अंदर मेंटल एबिलिटी टेस्ट यानी कि जो बौद्धिक योग्यता परीक्षा होने वाली है, जिसके अंदर जो रीजनिंग के प्रश्न आने वाले हैं उस प्रश्न को लेकर आए हैं। और यहाँ पर आपको सामने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे और आपका जो अब की बार एग्जाम होने वाला है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना है, जिससे कि आपको एस टी के रिगार्डिंग जो और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक है वो सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के लिए इसके अंदर जो पचास प्रश्न है ये मैं आपको बता दूँ, ये जो पेपर है वो यहाँ पर आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्थ का जो पेपर है, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास का जो आपका मेंटल एबिलिटी का बेस्ट पेपर होता है वो ये वाला, ये वाला, ठीक है। और टेंथ का भी सेम ही है, ज़्यादा इसमें कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत मतलब रीजनिंग तो सेम ही होती है सभी के लिए, ठीक है ना। यहाँ पर देखिएगा आपके सामने प्रश्न पूछा है, एक से पचास तक प्रश्न है, ठीक है, वन टू फिफ्टी क्वेश्चंस। और यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, यदि किसी निश्चित कूट भाषा में यानी पी ओ एन डी को ये आर एस टी एल लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में हियर को क्या लिखा जाए, यानी कि यहाँ पर जो है वो कोडिंग डिकोडिंग का प्रश्न है। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल लॉजिक लगाना है, बस आपको थोड़ा बहुत भी आपके अंदर थोड़ा नॉलेज है तो आप कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा आपको जो है इस ऐसे क्वेश्चन को बहुत सिंपल यानी कि बहुत कम समय में सॉल्व करने के लिए आपको पता होना चाहिए। ये जो पी है ना वो सोलह नंबर पर आता है, यानी कि आपको इसका पोजीशन जो है लेटर की आपको पोजीशन पता होनी चाहिए। जैसे मैंने कहा पी जो है ये एक सेकेंड रुकिएगा आप, पी आता है सोलह पर, और उसके बाद में मैं एक और बताता हूँ, एक सेकेंड जस्ट रुकना आपको। पी सोलह पर आता है दोस्तों, सोलह के बाद में ओ आता है हमारा पंद्रह पर।
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर Doubts हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी आपका सीधा व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 का व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और आपका जो भी Doubt हो उस क्वेश्चन का फोटो क्लिक करना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। Class 6 से क्लास 12 तक IIT-JEE NEET, CBSE board और अन्य सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 पर अपना सवाल whatsapp कीजिए और अपने सभी Doubts को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
एन आता है दोस्तों चौदह पर और डी आता है चार पर। तो इसको किस तरह से इसमें लिखा है R S T L, R है दोस्तों अठारह पर आता है, एस कितने पर आता है दोस्तों, एस आता है उन्नीस पर आता है, उसके बाद दोस्तों टी कितने पर, बीस पर आता है, और दोस्तों एल कितने पर आता है, अरे दोस्तों बताइए दोस्तों, एल आता है बारह पर। यानी कि अब आप सभी क्या देखेंगे, यहाँ पर आप सभी लोग देख रहे होंगे, यानी दोस्तों सोलह से अठारह हुआ, यानी कि सोलह से अठारह कब होगा, इसके अंदर प्लस दो ऐड हुआ, इसके अंदर दोस्तों क्या हुआ, प्लस चार ऐड हुआ। इसके अंदर क्या हुआ दोस्तों, प्लस छः हो गया, यानी यहाँ पर चार से बारह मतलब प्लस आठ हुआ, मतलब कि कितने का दो हुआ, पहले दो जुड़ा, फिर चार जुड़ा, फिर छः जुड़ा, फिर आठ जुड़ा, मतलब उसके बाद में आठ जुड़ा, तो आगे क्या जुड़ना चाहिए दोस्तों, दस जुड़ना चाहिए। यानी दोस्तों हमें क्या करना, अब ये हमें क्या करना है, यही लॉजिक पता करना है। अब हमें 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 भी इसके अंदर, किसके अंदर, हियर के अंदर क्या करना है, पहले दो जोड़ना, चार जोड़ना, आठ जोड़ना, ठीक है, इस प्रकार जोड़ना। अब जोड़िए दोस्तों, यहाँ पर हम क्या करते हैं, हियर को लिखते हैं, तो हियर को लिखिएगा एच ई ए आर। इसको क्या करना है, इसकी कोडिंग कर देनी है, बस बहुत सिंपल था। ईयर का लिखा और ईयर को लिखोगे दोस्तों। यहाँ पर क्या करना है, पहले दो जोड़ना है। ये कितने पर है दोस्तों, ये आटा आठ पर, ये पाँच पर, ये एक पर, ये अठारह पर। इसमें जोड़ू दो दोस्तों, दो जोड़ते ही दस बनेगा, दस पर आएगा दोस्तों जे। एस एस कितने पर दोस्तों, एस आता है उन्नीस पर, उन्नीस में दोस्तों चार जोड़ेगा तेईस, तेईस पर क्या आता है दोस्तों, तेईस पर आता है डब्लू। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ये क्या है, अरे यार ये ई है, है ना, ये गलती कर दी हमने यहाँ पर। ये हमारा क्या है, ये पाँच है, पाँच में चार जोड़ेंगे नौ, नौ पर आता है आई, ये जे आ गया, ये आई आ गया। उसके बाद दोस्तों इसमें जोड़ना है प्लस छः, एक में छः जोड़ूंगा सात, सात पे बनेगा दोस्तों जी, जी आई जे। और दोस्तों अठारह में जोड़ूंगा आठ तो बनेगा छब्बीस, छब्बीस पर आता है जेड, तो जी आई जे जेड, यानी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए थर्ड हमारा करेक्ट आंसर आएगा। अब इसी में दोस्तों क्या लिखा गया, इसमें एक मतलब एक नंबर पर आता है, उसमें दोस्तों वी यानी कि सैंतीस पर आता है, मतलब सभी को जोड़ के हुआ। जैसे वी कितने बार आता है, एक ये आता है हमारा बाईस पर, एक एक पर, एन आता है चौदह पर, जोड़ो पंद्रह और बाईस कितने सैंतीस, मतलब कि हमें क्या करना है, सभी लेटर की योग करना है। एफ ए टी दोस्तों, एफ कितने पर, छः पर, ए एक पर, और टी यानी बीस पर, तो बीस और सात सैंतीस, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। इस प्रकार से ये भी प्रश्न है। और ये आपकी जो है सीरीज यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपके सामने अल्फ़ाबेट टेस्ट पूछा गया है। यहाँ पूछा दोस्तों वर्णमाला के अर्धांश, अर्धांश का मतलब होता है जैसे ए से भाई छब्बीस अक्षर होते हैं ना भाई, छब्बीस लेटर होते हैं, तो ए से एम तक होगा ये प्रथम अर्धांश, और एम से जो है जेड तक ये होगा सेकंड अर्धांश। अब यहाँ प्रथम अर्धांश के को विपरीत अक्षर मतलब कि उल्टा लिखना है, एम से एम से क्या लिखा, एन लिखा इस प्रकार से, फिर यहाँ पर एल लिखा, के लिखा, जे लिखा, उल्टा लिखना है। अगर उल्टा लिखा तो बाएं से अगर दसवां अक्षर होगा तो कौन सा वो आपको बताना है, बहुत सिंपल था। और यहाँ पर आपको जो है लुप्त पद बताना है, मिसिंग नंबर बताना है। आप बता सकते हैं बहुत दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, वो सभी चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप बहुत ईजिली पता कर सकते हैं, बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, आंसर आ जाएगा। उसके अब यहाँ पर अगर मैं एक एक प्रश्न को सॉल्व करूँगा तो बहुत बड़ा लंबा वीडियो होगा, बाकी मैं आपको बताऊंगा, अलग से वीडियो लेकर आऊँगा उसकी प्रैक्टिस सेशन जिसे हम प्रैक्टिस करेंगे। और पाँच से बारह तक दोस्तों एक लुप्त पद आपको बताना है, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो ये देखिएगा थोड़ा मैथमेटिक्स का प्रश्न है, थोड़ा मेंटल एबिलिटी चेक करने के लिए आपको प्रश्न दिया जाता है। और ये भी बहुत ही सिंपल था, चार हुआ, चार में इसके अंदर दो जुड़ा, फिर तीन जुड़ा, फिर ये साढ़े तेरह तेरह हो गया, मतलब ऐसा प्रश्न आपके सामने आया।
और बस थोड़ा सा लॉजिक। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये देखिएगा डब्लू क्या है, डब्लू कितने पर आता है, आपने कहा सर तेईस पर आता है। और ये क्या है दोस्तों, ये बारह का स्क्वायर है दोस्तों, ये दस का स्क्वायर है, ये नौ का स्क्वायर है और दोस्तों ये आठ का स्क्वायर है। मतलब पहले आठ का स्क्वायर, उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, नौ का स्क्वायर हुआ, फिर दस का स्क्वायर, मतलब कि आठ हुआ, नौ हुआ, दस हुआ, मतलब कि यहाँ से क्या है एक आगे जाना दोस्तों। दस के बाद ग्यारह, तो ग्यारह क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, तो ग्यारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ इक्कीस आता है। मतलब कि यहाँ पर क्या आएगा, एक सौ इक्कीस तो आएगा बीच में फिक्स है, लेकिन यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है। हमें क्या करना है, या तो वी आएगा या फिर यू आएगा। तो दोस्तों मैं ये लेटर पता करना है, डब्लू तेईस पर, उसके देखिएगा ये जो ओ आता है ये कितने पंद्रह पर आ रहा है, क्यू कितने पर आ रहा है दोस्तों, ओ पंद्रह पर, क्यू आ रहा है दोस्तों सत्रह पर, उसके बाद में एस आ रहा उन्नीस पर, यानी कि पंद्रह हुआ, सत्रह हुआ, उन्नीस हुआ, मतलब यहाँ से क्या करना पड़ेगा, यहाँ से घट रहा है, तो यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, इक्कीस आएगा दोस्तों। क्या आएगा, इक्कीस नंबर पर क्या आता है दोस्तों, ये आता है दोस्तों यू, यानी हमारा ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा, यानी यू वाला हमारा झंझट खत्म हो गया। इस प्रकार दोस्तों बहुत सिंपल दोस्तों प्रश्न है, सभी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। कोडिंग थोड़ी सी आप पता करेंगे तो हो जाएगा, ठीक है, ये भी हो जाएगा, ये भी क्वेश्चन कर लेंगे, सभी क्वेश्चन आपके सामने हो जाएंगे दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो है आकृति गिनना यानी फिगर काउंटिंग, आपको त्रिभुज बताना है कितने त्रिभुज होंगे वो बता देने हैं। और यहाँ पर जो है एक जो है गन है जो क्यूब है, ठीक है, उस क्यूब को क्या करा, काटा है। और ये डाइस से संबंधित अलग प्रश्न होता है, ये सिंपल है। और गनों की छोटे गन कितने बनेंगे, उसमें शीर्ष गन कितने बनेंगे, मध्य गन की कितनी संख्या है वो बताएगी, केंद्रीय गन यानी गन ये चार प्रश्न गन से पूछ लिए। अब एक कॉन्सेप्ट आप समझ लेंगे ना तो सभी क्वेश्चन जो है वो हो जाएंगे। वो कॉन्सेप्ट मैं आपको अलग से इसकी ट्रिक बता दूंगा, आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा ट्रिक से माध्यम से, ठीक है। और ये दोस्तों यहाँ पर आपको लुप्त पद बताना बहुत ईजी था, ये कैसे हुआ दोस्तों, कैसे हुआ बताइए दोस्तों, जल्दी बताइए दोस्तों, ये कैसे हुआ आप बता ही दीजिए। देखिएगा पाँच या पंद्रह, पंद्रह के अंदर चार जोड़ेंगे उन्नीस बन गया, छः चौक चौबीस, चौबीस के अंदर पाँच जोड़ेंगे तो उनतीस बनेगा। तो यहाँ पर भी क्या करना है, सात पंजे पैंतीस, पैंतीस में छः जोड़ेंगे तो बनेगा इकतालीस, यानी यहाँ पर हमारा आंसर आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। ये बना दोस्तों, ये कैसे हुआ, अरे पाँच या पंद्रह, आठ छः अड़तालीस, पंद्रह और अड़तालीस जोड़ के बनेंगे तिरसठ बनेगा, सात दूनी चौदह और नौ तीन सत्ताईस, इन दोनों को अगर जोड़ेंगे सत्ताईस और चौदह को तो बनेगा इकतालीस। हमें ये करना है, छः सत्तू बयालीस और आठ पंजे चालीस, बयालीस और चालीस बनेगा बयासी, यानी ऑप्शन नंबर दो। और ये वाला देखिएगा, ये प्रश्न है एस दोस्तों, ये यहाँ पर नंबर डायरेक्ट प्रश्न पूछा गया। एस की पोजीशन 19 पर, एक्स की पोजीशन 24 पर, तो क्यू कितने पर आता है दोस्तों, सत्रह पर आता है। सीधा प्रश्न, बहुत सिंपल लल्लू क्वेश्चन पूछा गया, ये आपका एक आ गया, हलवा का प्रश्न पूछा गया था। और दोस्तों ये क्या करना है यहाँ पर दोस्तों, क्या करना है देखिएगा, चौपन में से तीस घटाऊंगा तो कितना मिलेगा, चौबीस बचेगा। एक सौ बारह में से फोर्टी टू माइनस करूंगा सेवेंटी बचेगा। अब दोस्तों ये वाला बता दीजिएगा, इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या मिल जाएगा आंसर, आपने कहा सर सर मिल जाएगा आंसर। कैसे मिलेगा, अड़तीस और और ट्वेंटी एट को ऐड कर दो सिक्स, यानी कि सिक्सटी सिक्स हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अब ये दोस्तों क्या प्रश्न पूछा गया, ये वाला मिसिंग नंबर यहाँ पर आपको बताना है, क्या बताना है यहाँ पर दोस्तों। ये देखिएगा सात और चार कितना होता है ग्यारह, ये एक सौ इक्कीस क्या है ग्यारह का स्क्वायर है। आठ और दस कित, आठ और दो होता है दस, दस का स्क्वायर दोस्तों सौ यहाँ पर आ गया। नौ और पाँच हो गया चौदह, चौदह का स्क्वायर क्या होता है एक सौ चिन्ह, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट आंसर होगा। ये क्रमागत आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, इसमें आपको छोटे पूर्णांकों का योग बताना है, अब ये कर सकते हैं। और दोस्तों P और Q ये इसको कुछ नहीं करना, वैल्यू जो है P और Q की यहाँ पर फाइव इस टू सेवन है, पाँच अनुपात सात, तो यहाँ पर वैल्यू रखोगे आंसर आ जाएगा, बहुत ही सिंपल। और ये घड़ी का प्रश्न है, छः बजे हैं तो घंटे वाली सुई दक्षिण दिशा की ओर, तो मिनट वाली सुई किस किस तरह से होगी। यहाँ पर आपको ये घड़ी बनानी है और घड़ी के अंदर छः बजेंगे तो छः कैसे बजेंगे, अरे छः इधर बजेंगे, मतलब छः बजेंगे फिक्स बजेगा, छः ऊपर थोड़ी बजेंगे दोस्तों, है ना, छः तो नीचे बजेंगे, कहाँ पागल की तरह बात कर रहे हो आप भी। छः बजेंगे तो घंटे वाली सुई दोस्तों दक्षिण दिशा की ओर है, तो दोस्तों मिनट वाली सुई भी कहाँ होगी, छः बजेंगे तो ऊपर होगी ना, अरे मिनट वाली सुई तो ऊपर होगी तो कहाँ होगी, उत्तर दिशा में होगी बस, तो उत्तर यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसमें वैल्यू करके आंसर आ जाएगा, बहुत सिंपल था। और इसमें दोस्तों ये कुछ भी नहीं करना, लल्लू प्रश्न है, दिखने में बहुत हार्ड है। सत्ताईस इकतीस तक क्या प्रश्न पूछा गया, एक प्रश्न उत्तर देने, बस सिंपल प्रश्न है दोस्तों। आपको इसका अर्थ ये है, इसका अर्थ ये है, अर्थ देख रखा है तो अर्थ में क्या करना, आपको वैल्यू पुट करो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये इस प्रकार से यहाँ पर आपको उभयनिष्ठ मतलब जो सबसे बीच में है आकृति में जो कॉमन अंक कौन सा है, कॉमन अंक आप कहेंगे दोस्तों कॉमन अंक कितना मिल रहा है, चार मिल रहा है, ठीक है। इस प्रकार चार जो है वो कॉमन अंक हो जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल, सिंपल, सबसे सिंपल। और दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी आपके सामने जो है वो स्लोग्स में, यानी कि यहाँ पर कथन निष्कर्ष, यहाँ पर आपके सामने स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन वाला प्रश्न था, ये थोड़ा सा नहीं, ये अलग है ना, चलो ये अलग है। भूखंड का आयताकार लंबा ये प्रश्न थोड़ा है, कथन दे रखे हैं। और ये आपका एबीसीडी में कौन लंबा है, बहुत कथन से करोगे तो हो जाएगा, बहुत सिंपल था। और ये थोड़ा आपके सामने प्रश्न जो पूछा गया है वह इससे रिलेटेड प्रश्न था कि आ, ये दोस्तों क्या है, किस दिशा के अंदर आपको पूछा है कि कौन सी दिशा में चल रहा है, उल्टा प्रश्न पूछा है। तो यहाँ पहले क्या पूछा है, हाँ, ये क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, यहाँ पर कर लेते हैं। अब मैंने क्या कर रखा है आपको बहुत ही आ, मैंने एक एनटीएससी पर यानी कि जो एक मैराथन क्लास लेकर आ रहा हूँ, एनटीएससी पर मैराथन क्लास आएगी, वह जल्दी दोस्तों मैराथन क्लास होगी। उस मैराथन क्लास के अंदर मैंने सभी टॉपिक्स को कवर अप कर किया है, वह सभी टॉपिक्स आप देखेंगे तो आप झटके के अंदर आपका सारा सॉल्यूशन हो जाएगा। बहुत सिंपल दोस्तों होगा, सिंपल क्वेश्चन है, उसके अंदर आप देखते ही आंसर उड़ा दोगे, ठीक है। चलिए, और यहाँ पर भी अभी देखिएगा सॉल्यूशन करना है। यहाँ पर जो है सिटिंग अरेंजमेंट पर प्रश्न था, सिटिंग विद्यार्थियों को बैठाना है और आंसर पाना है, ठीक है। अभी सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है तो बहुत सिंपल था, छः पंक्ति आए ऐसे, पंक्ति दे रखी है, छः व्यक्ति एक दो पंक्तियों में बैठे, दो पंक्ति दे रखी है, ऐसा वो दो पंक्तियों में बैठे, ठीक है। पंक्ति वाला है दोस्तों, सिटिंग अरेंजमेंट बहुत सिंपल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
चार क्वेश्चन इससे पूछे गए। और दोस्तों क्या प्रश्न था आपको, अनुक्रम ऐसी विषम संख्या कहते हैं जिन्हें दिन के प्रत्येक तुरंत के बाद विषम संख्या पूछिए। बस इसको देखो, नकल करके आंसर देना है। क्या करना, नकल करके आंसर देखना है, आपको पहचानना है कौन सा विषम है कौन सा सम है, वो बताना आंसर आएगा। तीन प्रश्न आपको प्रश्न पूछे। और दोस्तों ये तो क्या सबसे आसान प्रश्न, एक परिवार में एक व्यक्ति है, उसकी पत्नी है, उसके चार बेटे, उसकी पत्नियां हैं, तो प्रत्येक बेटे के तीन बेटे हैं, दोस्तों बेटी भी है, पूरे परिवार में पुरुष कितने आ रहे हैं, पुरुष कितने हैं, सत्रह होंगे, बस गिनना है कौन पुरुष है कौन कितना है। और चौवालीसवां क्वेश्चन देखिएगा, ये आपके सामने कथन निष्कर्ष वाला है। तो कथन निष्कर्ष, एक कथन दे रखा है और इस कथन से आपको निष्कर्ष निकालना है। चलिए दोस्तों ये भी कथन निष्कर्ष संबंधी, जैसे कुछ पेंसिल जो है वो रबड़ है, इस प्रकार कथन बनाओगे, ये जो वेन डायग्राम करोगे ना, वेन डायग्राम तो आपका हो जाएगा। और ये थोड़ा सा आपका पजल टाइप का क्वेश्चन था, और ये पजल टाइप का क्वेश्चन जैसे कि यहाँ पर ये पजल का क्वेश्चन है, तो आप इनको ले लीजिएगा, बाकी फुल सॉल्यूशन मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए इस प्रकार से प्रश्न, इसके प्रश्न ये वाले क्वेश्चन थे जो कि पूछे गए थे आपको। टोटल आपके फिफ्टी क्वेश्चन थे इस एग्जाम्स के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और जल्दी दोस्तों मैं हिंदी की भी आपको, हिंदी का भी पेपर आपको जल्दी बताने वाला हूँ। और साथ में दोस्तों हिंदी की बाद में जितने भी आपका जो है जैसे, जैसे साइंस का है, आर्ट्स का है या फिर कॉमर्स का, तीनों स्ट्रीम के पेपर है वो जल्दी अपलोड करूँगा। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे।